अर्याणा में अर्विंद के जिर्वाल भी आ रहे हैं कि बिजली फ्री, सिक्षा फ्री, सुवस्ता फ्री, पानी फ्री देखो चुनाव से पहले इन राजनेताओं के पास कितने भी बड़े बड़े वादे करालो ये तमाम वादे कर देते हैं लेकिन मैं एक बात पूछना चाह रहा हूँ कि 2006 में स्वामीन अतनायोग की रिपोर्ट आई थी, 2014 तक कांग्रेस की सरकार सत्ता में रही, 2014 से लेके 2014 तक बीजेपी की सरकार देख लिए तिसरी टरम बीजेपी की है, उस पे तो किसी ने काम नहीं किया, आज तक किसानों के लि लिए उनका राज, दिल्ली में अभी जो ये खम बेगड रहे हैं, आई टेंशन वायर के, वहां पे दिल्ली किसान का मजदूर का भला कोई राजनीतिक पार्टी नहीं करेगी, किसान मजदूर का भला जन आंदोलों से होगा, और जन आंदोलों से जो दबाव बनेगा सरका नतीजा सब के सामने है, ये किसान को मजदूर को भगवान बताने लगे, पहले बताते थे आतंकवादी, पहले कहते थे नकसलवादी, इनके जो किरशी मंत्रियां जेपी दलाल, वो किसानों की शादत का मजाक उड़ाते थे, कहते थे ये तो वैसे भी मरने ही थे, ये तो को गाहिल किया है लखीमपूर खिरी के अंदर च्यार किसान और एक पत्रकार भाई को गाड़ियों के नीचे कुछला है महिला पहलवानों को सड़कों पे गसीटा है उस पार्टी से पूरे प्रदेश की जंता नाराज है और ब्याज समेत इसाव किताब अब की बार इनका करे यह लोगों ने मन बना लिया है और लोग इसके लिए पूरे तरीके से तैयार हैं कि हमारे साथ और भी किसाना क्या क्या क्याना चाहोगे मैनिफेस्टों आया बीचेपी गाम हर खेत तक पानी बेजेंगे 24 पसलों पर MSP गारंटी अगनी वीर योजना के तैद नोकरी बाई किसके सब्सक्रेण बनाएंगे किसान बाइक के सान सोचेंगे बताऊंगे जो मारा बलाचा होगा जो मारे मैनी फिर्च्टों कोई बात नहीं है जो हमारे बलेगी बात करता हैं उसके बारे में सुचेंगे हमारे साथ वर्पी किसान है चाचा क्या कहना चाहोगे अब की बार मैनिफेस्टों पीजेपी और कॉंग्रेश भी दोनों मेलाओ को दो दो जार रुपी जो पानिफेस्टों के बात कर रहो मैनिफेस्टों तो हर प्लान में देते ही कोई वाइदे पूरे किये हैं और जो तो पंदर लाख रुपी का भी जुमला चोड़ा था और गरे में बोला है कांग्रेस कार उसका उनी करते हैं लेकिन जवाब कहरे है कि मैनिफेस्टों नहों नहीं तो जनता के सामने पंदरा लाख रुप एजमला बोला था आपने एक बात की पानी का जब किसान ने खेत के अंदर पानी जरूरत थी उस समय किसी नहर में पानी नहीं और आज जब ल तब ये पानी छोड़ करके बैठके डबोने के लिए डबोने के लिए ना आख फसल बरबाद हो जाए ताइक किसान बरबाद हो जाए अगर ये ऐसे थे जब किसान को पानी जरूरत थी उस समय नहर में पानी चोड़ दिया अगली बात रही अगनी वीर की आगनी वीर आप ये करें को नोगरी देंगे पिछह इनका एक मंत्री बोला था किनको हम उसकी चौगीदारेगी नोगरी देंगे अरे तुम ने जिब नोगरी जागर 4 साल की देदी उसको पकाई क्यों नहीं कर देते 15 साल के लिए पहले पंदरा साल एक सफाई जाता था प कि उदर से आजोड करके गारंटी दिया था अगर भाहियों मेरे से गलती होगी है तो नामुम्किन है मोधी जी आरहे हैं को गोवाना में रेली करने कुरुक्षेतर में क्या था कितना आदमी था एक परदान मंतरी एक एमले के लिए रेली करने के लिए आए कुरुक्षेतर में क्या आवा था परदान मंतरी एक पहले भी देखिया हमने आके जंगे नी मिलती थे लोगों को अरे शीटे खाली पड़ी है जितने जनलता थी उदर उस ज्यादा तर तो लोग आपके डिपार्टमेंट से थे कोई कलरक था कोई जार आदमी नी था वहाँ पर रहले यहां करके क्या करेंगे नायप शैनी ने कहा था कि आठ तारीक के बाद है अधिकारी या तो काम कर ले नहीं तो इनकी मरोड निकालेंगे फिर देखो भाई मरोड की बात तो यह है तो बीजेभी के जो कैंडिडेट है लग बगलोगों किसानों का साप रूख है जिन लोगों ने हमारे साथ जाथ्ती की अमारे किसानज आठ सो किसान साती सईद किये 13 महीने यहां टीकरी बोर्टर पे थे और खनोरी बोर्टर पे मैं तीन महीने में ठीकू आऊं ऐसा आल था वहां सूग इसके गोड़े छोड़ दिये थे सास ल और बीजेपी तो गई इसकी तो हम किसान समाज गारांटी देता कोई आएगा कोई सपोर्ट नहीं करते किसी पार्टी का भी हम पर बीजेपी ने जो जुलम किया हार आदमी के साथ आशावर कर गई जो गाओं की पंचाय जो गाओं की सरदाली होती है उस पे लाठिया अब आप पिछे नहीं अट रहे थे अब भी लाठी बजागे बोट ले ले लो ना मारे साथ वे को और किसान है क्या क्या ना चाहोगे चाचाप की बार क्या मुद्धी है बीजेपी तो कह रही है कि हमार खेतर तक पानी बेदिया है तो विस पशलों पर MSP दिया है अगनी अब अब तो मगति है यो तो विस पशलों पर अभी तो हाँ टो भी नहीं है बेचो के नहीं है बेचो के तो मिलेगी नहीं कहाँ मिलेगी आख जुठे बादे रहें हिन हम सो प्क photographer खेठी कुछ नहीं है हम तो इस सरकार से जो हब लकुल तंग है ऐसा क्या हो गया ऐसा क्या हो गया कोई भी जार पेंशन देरी पानसौ फे मिश्लेंडर देगी आपको ने पैंशन तो चेह हमारे को ज्यादा भी मिल रही हो उसकी तो कोई दिकत नहीं बाकी जो से सब के लिए देखना थी एक के कि दरकुछ नहीं है इनकी जुथी जमलेवाजी है और कुछ भी नथेंगे यह कितनी एक गोशना करते रहो हुए है कि हमारे साथ किसान जैसे आप बोल रहो कि यह किसान हो गया है कुल्दी विश्लोई ने दो दिन पहले है उड्रामे का आप कोई पता होगा लेकन हम भी थ जबरदस्ती फोन खोश करके जमीन में देकर के मारा जो तूट गया और बाद में वही कोल्दी विश्लोई जागरे पंचायत के बीच में माफी मांगता है अगर इतना इदम था तो क्यों माफी मांगने गया हूँ गया उसी किसान मज़गे बीच में ना क्यों गया आगर तो यह तो इनके चलते हैं से ही करते हैं और इनको अब की बार थोड़ा लाइन मच्छी तरह से लगाना है कि मारे साथ किसान थे इनका कहना की जो किसानों पर लाठिया चारज किया किसानों की साधदत ली है उसको लेकर अब की बार बीजेपी परदेश से जा रही है लगा झाल